Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, gents half sweater, full sweater, बच्चों के all project, girls sweater, cap, blanket आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। आप इस तरीके का बॉर्डर पैटर्न भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। यदि आप इस बॉर्डर पैटर्न को बनाना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुन लेना है। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब लेफ्ट नीडल में देखिए, राइट नीडल से हम तीन फंदे इस तरीके से उतार लेंगे। देखिए, एक, दो, तीन, ये तीन फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उतारे। अब इस धागे को इस तरीके से पीछे करेंगे। अब लेफ्ट नीडल वाले तीनों फंदे वापस राइट नीडल में उतारेंगे। एक, दो, तीन, ये देखिए। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए, लेफ्ट नीडल में हम राइट नीडल से तीन फंदे उतार लेंगे, एक, दो, तीन। फिर धागे को ऐसे पीछे कर लेंगे। अब लेफ्ट नीडल वाले फंदे वापस राइट नीडल में उतारेंगे, एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए, एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने राइट नीडल से उतारे। फिर धागा पीछे करेंगे। फिर देखिए, जो राइट नीडल से हमने तीन फंदे लेफ्ट नीडल में उतारे थे, अब इनको वापस ऐसे राइट नीडल में उतार देंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आएगा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए राइट नीडल वाले तीन फंदे लेफ्ट नीडल में उतारेंगे, एक, दो, तीन, फिर धागा पीछे कर लेंगे इस तरीके से। अब इन तीनों फंदों को वापस राइट नीडल में उतार लेंगे। तो देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होने लग गया। ये देखिए थर्ड नीडल में देखिए पहला फंदा छोड़ा, एक, दो, तीन, तीन फंदे छोड़ के देखिए नेक्स्ट के तीन फंदों में हमारा पैटर्न शिफ्ट हुआ। स्टार्टिंग के एक्स्ट्रा फंदा छोड़ के तीन फंदे छोड़ के नेक्स्ट जो तीन फंदे आए इनमें हमारा पैटर्न शिफ्ट हुआ। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए राइट नीडल से हमने तीन फंदे लेफ्ट नीडल में उतार लेने, फिर धागा पीछे करेंगे। अब लेफ्ट नीडल में जो फंदे हैं तीन, इनको वापस राइट नीडल में शिफ्ट कर देंगे इस तरीके से। ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा है। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा। धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए राइट नीडल से तीन फंदे लेफ्ट नीडल में उतार लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे। अब लेफ्ट नीडल वाले फंदे राइट नीडल में उतार लेंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा और एक फंदा लास्ट वाला सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए जो फंदे सीधे हैं उनको हमने सीधा बुनना है, जो फंदे उल्टे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा आएगा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हम पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनेंगे। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा। धागा अपनी साइड करेंगे। अब राइट नीडल से हम तीन फंदे ऐसे लेफ्ट नीडल में उतारेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब जो फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उतारे उनको वापस राइट नीडल में उतार लेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा। धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए तीन फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उतारने हैं, फिर धागा पीछे कर लेना है। फिर देखिए लेफ्ट नीडल वाले तीनों फंदों को वापस राइट नीडल में उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा।
धागा अपनी साइड करेंगे। अब इन तीनों फंदों को लेफ्ट नीडल में उतारेंगे, राइट नीडल वाले धागा पीछे करेंगे। अब जो हमने लेफ्ट नीडल में फंदे उतारे इनको वापस राइट नीडल में शिफ्ट कर देंगे। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.